2022 में ब्लॉकबस्टर Kantara दे चुके Rishab Shetty इस फिल्म का प्रीक्वल बना रहे हैं। इस फिल्म से जुड़ी जो ताज़ा अपडेट सामने आ रही है वो निश्चित तौर पर फिल्म के दूसरे पार्ट का इंतजार कर रहे दर्शकों की एक्साइटमेंट बढ़ा सकती है। जी हाँ, अगर रिपोर्ट्स की माने तो फिल्म में तमिल सिनेमा के सुपरस्टार और साउथ Indian Cinema के गॉड कहे जाने वाले Rajnikanth अहम किरदार निभा सकते हैं। यह चर्चा हाल ही में Rishab Shetty द्वारा दिए गए एक संकेत के बाद शुरू हुई है। दरअसल एक अंग्रेजी न्यूज वेबसाइट से हुई बातचीत में Rishab Shetty Kantara के प्रीक्वल पर बात कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने कहा, हम स्क्रिप्ट पर रिसर्च कर रहे हैं, अभी शुरुआती काम चल रहा है। प्रीक्वल में दर्शकों के लिए एक सरप्राइज होगा, यहां तक कि फिल्म की शैली को भी अलग अंदाज देखने को मिलेगा। रिपोर्ट में यह भी लिखा है कि जब एक रिपोर्टर ने Rishab Shetty से पूछा कि क्या Kantara 2 में Rajnikanth कोई रोल निभा रहे हैं, तो उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि चुप्पी साध कर रखी। ऋषभ की इस चुप्पी को लोग उनकी सहमति के तौर पर देख रहे हैं। हालांकि इस बारे में कोई आधिकारिक ऐलान नहीं हुआ है। 2022 में जब Kantara रिलीज हुई थी तब Rajnikanth ने इस फिल्म की जमकर तारीफ की थी। यहां तक कि उन्होंने फिल्म के लीड एक्टर और डायरेक्टर Rishab Shetty को अपने घर बुलाया था और उनका सम्मान किया था। दोनों के बीच फिल्म को लेकर चर्चाएं भी हुई थी। खुद ऋषभ ने उस समय इस मुलाकात की तस्वीरें सोशल मीडिया पर शेयर की थी और लिखा था, अगर आप एक बार हमारी तारीफ करते हैं तो हम आपकी 100 बार तारीफ करते हैं। शुक्रिया Rajnikanth सर, हमारी फिल्म Kantara के लिए आपकी सराहना के लिए हम आपके आभारी हैं। इससे पहले Rajnikanth ने एक ट्वीट करके भी Kantara की तारीफ की थी। Kantara कन्नड़ भाषा की फिल्म है जिसे 2022 में रिलीज किया गया था। लगभग 16 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने भारत में लगभग 309 करोड़ रुपए का नेट और वर्ल्ड वाइड करीब 407.82 करोड़ रुपए का ग्रॉस कलेक्शन किया था। KGF के बाद कन्नड़ा सिनेमा को ऊंचाइयां प्रदान करने का काम Kantara फिल्म ने किया है। बहुत कम बजट में बनी इस फिल्म ने शुरुआती दिनों में ही सबको अचंभित करके रख दिया था। जबकि पहले ये फिल्म केवल कन्नड़ा में रिलीज हुई थी, लेकिन फिल्म की इतनी चर्चाएं होने लगी, क्रिटिक्स का भरपूर प्यार मिलने लगा और फैंस की ख्वाहिश के चलते Rishab Shetty ने फिल्म को हिंदी में भी रिलीज करने का मन बनाया। और जब ये फिल्म हिंदी में रिलीज हुई तो एक धमाका हुआ और बाकी साउथ इंडस्ट्री में सबसे नीचे पायदान पर रहने वाली कन्नड़ा फिल्म इंडस्ट्री भी बाकी इंडस्ट्रीज के बराबर आ खड़ी हुई। फिल्म को इतना पसंद किया गया कि इवन पीएम मोदी ने भी Kantara के एक्टर डायरेक्टर से मुलाकात की। कमल हसन से लेकर Rajnikanth जैसे दिग्गजों ने ऋषभ से मुलाकात की और फिल्म की तारीफ की। तो ऑब्वियस है ऐसी फिल्म के सीक्वल का किसे इंतजार नहीं होगा। ऐसे में अगर Rajnikanth इस फिल्म का हिस्सा होते हैं तो Kantara फिल्म का क्रेज और Rajnikanth की पॉपुलैरिटी के बलबूते इसका दूसरा पार्ट भी बॉक्स ऑफिस पर बाजी मार सकता है। इसी प्रकार की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।